तो दोस्तों, कैसे आप सभी? मैं आशा करता हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे इंसान से मिलाना चाहता हूं जिन्होंने काफ़ी समय से इस चीज़ के लिए बड़ी मेहनत की है। वो कहीं ना कहीं मेरे छोटे भाई की तरह है। उनके चैनल का नाम Deepak Vishwakarma Hindi horror stories podcast है। उम्मीद करूंगा आपको इनकी कहानियां ज़रूर पसंद आएंगी। साथ ही दोस्तों, आपको इनकी आवाज़ में कई और भी कहानियां सुननी हो तो याद से इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में ज़रूर दूंगा। बाकी दोस्तों, बिना देरी किए जल्दी से अपने अपने हेडफोन लगाएं और शुरू हो जाए मेरे यानी महेश के साथ, महेश के साथ, महेश के साथ, महेश के साथ।
सो ही एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे बड़े भैया के यूट्यूब चैनल पर, जिनका नाम है Mahesh arya। और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अगर आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो मैं प्रे करूंगा कि वो जल्द से जल्द सॉल्व हो जाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मुझे मौका मिला है आप सभी को डरावनी कहानियां सुनाने का, और मुझे पूरी उम्मीद है आपको कहानियां और आवाज़ जो है वो पसंद आएगी। और अगर आपको कहानी और आवाज़ जो है वो पसंद आए तो महेश भैया के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और साथ ही साथ मेरे यूट्यूब चैनल को भी, जिसका नाम है Deepak Vishwakarma-Hindi horror stories podcast, उसे भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो अपने जो हेडफोन्स हैं उन्हें लगा लीजिए, क्योंकि अब कहानियां जो हैं वो अब शुरू हो रही हैं। मेरा नाम दिनेश है और आज मैं आप सभी को अपने साथ घटी कुछ डरावनी घटनाओं के बारे में बताने वाला हूँ। ये सारी जो घटनाएं हैं ये सारी मेरे साथ बचपन में घटी थी और इन सभी का सिलसिला तभी शुरू हो गया था जब मैं सिर्फ पाँच साल का था। ये बात उस वक्त की है जब मैं और मेरी फैमिली एक किराए के कमरे में रहा करते थे और वो जो मकान था वो तीन मंजिला था। पहली मंजिल पर तो मैं और मेरा परिवार रहा करते थे और दूसरी मंजिल पर एक कपल रहा करता था और तीसरी मंजिल पर भी एक फैमिली रहा करती थी। वो जो कपल था दूसरी मंजिल पर, उसकी नई नई शादी हुई थी और उसमें से जो लड़की थी उनका मेरा घर आने जाना लगा रहता था। उनके पास जब भी फ्री टाइम होता था तब वो हमारे कमरे पर आती थी और मेरे साथ खेलती थी और मेरी मम्मी के साथ भी कई सारी बातें करती थी। एक दिन उन दीदी की जो तबीयत थी वो अचानक से खराब हो गई और उसके बाद मेरी जो मम्मी थी उन्होंने उनके हस्बैंड को कॉल किया। थोड़ी ही देर में उनके जो हस्बैंड थे वो वहाँ पर आए और अपनी वाइफ को लेकर, यानी कि उन दीदी को लेकर हॉस्पिटल गए। उसके बाद जब वो वहाँ से लौटे तब उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। जब सबने उनसे मुस्कुराहट का कारण पूछा तो उन्होंने हंसते हुए कहा, ये लीजिए मिठाई खाइए, मैं पिता बनने वाला हूँ।
जब ये बात मैंने और मेरी पूरी फैमिली ने सुनी तो हर कोई काफ़ी खुश हुआ। पूरी बिल्डिंग में जैसे खुशी की लहर दौड़ गई। वो जो भैया थे उन्होंने हर जगह मिठाई बांटी। हर कोई उन्हें शुभकामनाएँ दे रहा था। और उसके बाद वो जो दीदी थी, उनका खास ख्याल रखना शुरू कर दिया गया। मेरी मम्मी हमेशा उनका ख्याल रखा करती थी और ऐसे ही काफ़ी वक्त बीत गया। और जब डिलीवरी का टाइम पास आया, तब एक रात अचानक से उन्हें दर्द शुरू हो गया। उसके बाद उनके जो हस्बैंड थे और मेरे जो पापा थे, वो दोनों मिलकर उन दीदी को हॉस्पिटल ले गए, जहाँ पर उनकी डिलीवरी हुई। उन दीदी को एक प्यारी सी बेटी हुई थी और वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत थी। जब मैंने उसे देखा था, तब मैं भी देखता ही रह गया था। वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी थी और बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी थी। मैंने अपनी मम्मी से हँसते हुए कहा, मम्मी, मुझे भी एक ऐसी बहन चाहिए। और जब ये बात उन दीदी ने सुनी, तब उन्होंने कहा, क्यों? ये तेरी बहन नहीं है? ये भी तो तेरी बहन ही है। मैं बहुत ही खुश था। मैं उसके साथ खेलता था। ऐसे ही दिन बीतते गए और एक सुबह दीदी जो थी, वो आई और उसके बाद वो मेरी मम्मी से बात करने लगी और मेरे साथ खेलने लगी। खेलते खेलते काफ़ी वक्त बीत गया और मेरी मम्मी ने उन दीदी से कहा, क्या बात है? जो तुम्हारी बेटी है वो क्या कर रही है? उसके बाद में वो जो दीदी थी उन्होंने कहा, उसे तो मैंने दूध पिला दिया है और वो सो रही है। जब ये बात मेरी मम्मी ने सुनी तब उन्होंने कहा अच्छा फिर तो कोई बात नहीं है। धीरे धीरे वक्त और बीता और कई घंटे बीत गए। दोपहर हो गई और उसके बाद मेरी मम्मी ने कहा, अरे तू कर क्या रही है? तेरी बेटी को अभी तक तो जग जाना चाहिए था, उसे भूख लग रही होगी, जाके देख आखिर वो कर क्या रही है, इतनी देर में तो उसे उठ जाना चाहिए। और फिर वो जो दीदी थी उन्होंने कहा हाँ हाँ मैं देख कर आती हूँ। और उसके बाद वो तुरंत ऊपर गई और तभी उनके चिल्लाने की बहुत तेज आवाज़ आई और वो बहुत तेज़ी से चिल्लाने लगी। जब मेरी मम्मी ने आवाज़ सुनी तब वो दौड़ती हुई ऊपर गई और वो भी चिल्लाने लगी। पूरी जो गली वाले थे वो बाहर आ गए और वो सब हैरान हो गए कि आखिर हुआ क्या है। गली वाले भागते हुए आए और उन्होंने पूछा, क्या हुआ बहन जी, सब कुछ ठीक तो है? और फिर वो जो दीदी थी वो बेहोश हो गई और वो जो मेरी मम्मी थी वो भी रोने लगी और अपना सर पीटने लगी। जब हर कोई ऊपर जाकर चेक करने लगा तो उनकी भी हालत खराब हो गई, क्योंकि वो जो दीदी की बेटी थी वो खेलते खेलते एक बाल्टी के पास आ गई थी और उसने पानी से भरी बाल्टी को अपने ऊपर गिरा दिया था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई थी। पूरी गली में मातम पसर गया और वो जो दीदी थी उनकी तो हालत इतनी खराब हो गई कि पूछो ही मत। एक ही दिन में उनका शरीर इतना ज़्यादा कमज़ोर और पतला हो गया कि देखकर लगता ही नहीं था कि ये मेरी दीदी है। ये जो कुछ भी हुआ, इन सभी का जो जिम्मेदार था वो दीदी खुद को समझ रही थी।
जब भी उन्हें अकेला छोड़ा जाता तो वो आत्महत्या करने की कोशिश करती और अपने आप को किसी न किसी तरह से नुकसान पहुंचाती, जिसकी वजह से उन्हें कभी अकेला नहीं छोड़ा जाता था। उनका जो हंसना बोलना था वो पूरी तरह से बंद हो गया था और वो धीरे धीरे पागल हो रही थी। एक शाम ऐसी आई जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। उस शाम हर कोई अपने काम में व्यस्त था, इसकी वजह से कोई भी दीदी के ऊपर ध्यान नहीं दे पाया और न जाने कैसे वो छत पर पहुँच गई और वो छत से कूद गई। जैसे ही वो नीचे गिरी तो उनके शरीर के कई टुकड़े हो गए और उनकी वहीं पर मौके पर ही मौत हो गई। ये सब देखकर पूरी जितनी भी गली में लोग थे सबकी रूह कांप गई और हर कोई चिल्लाने लगा। थोड़ी देर बाद पुलिस आई और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन हुई और इसे सुसाइड का केस बताकर क्लोज कर दिया गया। कुछ वक्त बीता और उसके बाद में उनकी जो आत्मा थी वो जाग गई और वो हमेशा सपने में आकर मुझे डराती थी। जब भी मैं उन्हें देखता था तो उनके हाथ में उनकी मरी हुई बच्ची की लाश होती थी और वो हमेशा उसे लेकर घूमती रहती थी इधर से उधर। वो हमेशा मुझसे कहती थी, आजा आजा दिनेश, मेरे साथ चल, मेरे साथ चल। और वो इतनी ज़्यादा डरावनी दिखती थी जिसकी वजह से मेरे हाथ पैर काम करना बंद कर देते थे और मैं वही पसीने से भीग जाता था। मैं नींद में ही चिल्लाने लगता था और मेरी फैमिली वाले मुझे उठा देते थे। इतना सब होने के बाद उन दीदी के जो हस्बैंड थी, उनका उस कमरे में रहना एकदम इम्पॉसिबल था, इसलिए वो कमरा खाली करके चले गए और उसके बाद बीच वाला जो वो कमरा था वो खाली का खाली रह गया। जैसे जैसे वक्त बीता वैसे वैसे हालात जो थे वो बद से बदतर हो गए, क्योंकि वो जो दीदी थी वो सिर्फ अपने में आके डराती थी, लेकिन उसके बाद वो मुझे हकीकत में दिखना शुरू हो गई। जब भी मैं रात के वक्त पानी पीने के लिए उठता था तो वो मुझे गली में इधर से उधर घूमती हुई नजर आती थी। मैं शाम को अपने गली के दोस्तों के साथ खेलने के लिए जाता था और जब मैंने उनसे ये सारी बातें बताई तो उन्होंने जो मुझे बताया वो सुनने के बाद मैं और भी ज़्यादा डर गया, क्योंकि उन्हें भी वही डरावने सपने आ रहे थे और उन्हें भी वो दीदी पर घूमती हुई नजर आती थी। जब ये सारी बातें मैंने अपने पेरेंट्स को बताई तब उन्होंने मेरी किसी बात पर यकीन नहीं किया। उन्हें यही लगा कि इतनी डरावनी चीज़ें देखने के बाद मेरे दिमाग पर असर पड़ गया है और वो समय के साथ चला जाएगा। लेकिन जैसे जैसे समय बीता, इतना डरने की वजह से मैं ठीक से सो नहीं पाता था और मेरी मेंटल हेल्थ पे भी फ़र्क पड़ रहा था, जिसकी वजह से मुझे कुछ खतरनाक बीमारियां हो गई। और मेरे पेरेंट्स ने मामले की गंभीरता को समझते हुए वहाँ से कमरा खाली कर दिया और कहीं दूसरी जगह हम लोग शिफ्ट हो गए।
इन सभी बातों को काफ़ी साल बीत गए हैं और अब मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ। मुझे वो दीदी नज़र नहीं आती, लेकिन जिस महीने में ये सब शुरू हुआ था, उन महीनों में मुझे वो डरावने सपने वापस आना शुरू हो जाते हैं और मेरी हालत जो है वो खराब हो जाती है। सूरज, आशीष और राजेश तीन पक्के दोस्त जो कि शाम के वक्त एक चाय की दुकान पर चाय पी रहे थे और चाय पीते पीते सूरज ने कहा, यार क्या तुझे पता है, कल रात को मैं एक हॉरर मूवी देख रहा था और उसे देखते देखते मुझे इतना ज़्यादा डर लग रहा था कि मैं क्या बताऊँ। वो मूवी तो खत्म हो गई, लेकिन मेरे जो अंदर का डर था वो खत्म नहीं हुआ। पूरी रात मैं सो नहीं पाया। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे आसपास कोई है। मैं क्या ही बताऊँ, उस डर को बयां करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। जब आशीष ने यह बात सुनी तब आशीष ने कहा, <laughs> अरे डरपोक, भूत प्रेत जैसा कुछ नहीं होता। ये तो सिर्फ़ किस्से, कहानियाँ और मूवीज़ हैं जो कि मनोरंजन के लिए बनाई जाती हैं। ये सब सिर्फ़ अंधविश्वास है, समझा? डरा मत कर। वहीं पर बैठे राजेश ने कहा, हम्म, आशीष सही कह रहा है, ये सब सिर्फ़ अंधविश्वास है। तू ऐसी फालतू चीज़ें देखता ही क्यों है जिससे तुझे डर लगे? हाँ, मेरी बात मान, ये सारी बेकार चीज़ें देखना छोड़ दे। भूत प्रेतों का इस दुनिया में कोई अस्तित्व नहीं होता, समझा तू? जब ये बात राजेश ने कही तब जो चाय की दुकान पर आदमी चाय बना रहा था उसकी उम्र लगभग चालीस साल होगी और उसने राजेश से कहा, नहीं बाबू भैया, ऐसा नहीं होता जैसा आप बता रहे हैं। और फिर राजेश ने उस चाय वाले से पूछा, क्या तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? और फिर उस चाय वाले ने कहा, अरे कुछ नहीं, अरे अभी आपने बताया ना कि भूत प्रेत जैसी कोई चीज़ नहीं होती, आप गलत बता रहे हैं, समझे? भूत प्रेत होते हैं। और जब ये बात राजेश ने सुनी तब राजेश ने कहा, क्या क्या बकवास कर रहे हो, ये सब सिर्फ़ अंधविश्वास है, समझे तुम? और फिर आशीष ने कहा, हाँ राजेश सही कह रहा है, ये सब सिर्फ़ अंधविश्वास है, तुम क्या हमें डराने की कोशिश कर रहे हो? और फिर सूरज ने कहा, यार यही कह रहे हैं तो सही कह रहे होंगे, छोड़ना अपने को क्या। और फिर राजेश ने कहा, चुप हो जा सूरज, जरा मुझे बात करने दे। हाँ बताओ भैया, कहीं देखा है आपने भूत प्रेत? हाँ कभी सामना हुआ है आपका? और फिर वो जो चाय वाला था उसने मुस्कुराते हुए कहा, <laughs> भूत प्रेत से सामना, वो भी मेरा।
मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, मेरा जो गाँव है ना, वहाँ भूत प्रेत बहुत मिलते हैं। मैंने बहुत भूत प्रेतों को देखा है, समझे? आप यहाँ शहर में रहकर क्या भूत प्रेतों के बारे में जानेंगे? अगर आपको सही के भूत प्रेत देखने हैं तो मेरी एक बात मानिएगा। एक रेलवे स्टेशन है जो कि सालों से बंद पड़ा हुआ है। अगर आपको कभी भूत प्रेत देखने का मन हो तब आप वहाँ पर जाइएगा। आपको भूत प्रेत होते हैं या नहीं होते हैं, सब कुछ साफ़ साफ़ पता चल जाएगा। समझे आप? राजेश, आशीष और सूरज, जब इन राजेश, आशीष और सूरज, जब इन तीनों ने ये सारी बातें सुनी, तब वो एक दूसरे का चेहरा देखने लगे और उसके बाद सूरज ने कहा, हे भगवान, उस रेलवे स्टेशन के बारे में तो मैंने भी सुना है। मेरे मोहल्ले के लोग कहते हैं कि वहाँ पर भूत प्रेत घूमते हैं। हाँ मेरे को तो डर लग रहा है सोचकर ही। और उसके बाद आशीष ने कहा हम्म क्या कहता है राजेश? चले देख कर आते हैं, आखिर ये भूत प्रेत होते भी हैं या नहीं। और अगर हमें भूत प्रेत नहीं मिली तो चाय वाले भैया क्या देंगे आप? और उसके बाद वो जो चाय वाला था उसने कहा, बाबू गलती से चले मत जाइएगा, वरना हो सकता है वापस नहीं आओगे, समझे? जब ये बात राजेश और आशीष ने सुनी तब वो दोनों गुस्से से लाल हो गए और उन्होंने कहा, तुमने हमें डरपोक समझा है क्या? रुको, हम अब जाएँगे उस रेलवे स्टेशन पर और वहाँ की वीडियो बनाकर लेकर आएँगे और तुम्हें दिखाएँगे, और उसके बाद जो हम बोलेंगे वो तुम्हें करना पड़ेगा। तुम हमसे माफ़ी मांगोगे, वो भी पैरों में गिरकर। मंजूर है? और फिर उस चाय वाले ने एक मुस्कुराहट के साथ कहा, हम्म, हाँ जी मंजूर है, जाइए, वापस मिले <laughs> तो देखते हैं। वैसे तो मिलेंगे नहीं आप अगर आप वहाँ पर गए तो। जब ये बात राजेश और आशीष ने सुनी तब उन्होंने सूरज की तरफ़ देखा और कहा, सूरज चल हमारे साथ तू चल, आज देख कर आते हैं उस रेलवे स्टेशन की हकीकत को, वहाँ की वीडियो बनाकर लेकर आएँगे और इसे दिखाएँगे। इसके बाद ये चाय वाला हमारे पैरों में गिरकर माफ़ी मांगेगा और उसे पता चलेगा कि हम क्या चीज़ है। और फिर सूरज ने कहा, अरे वहाँ जाने की क्या ज़रूरत है, जब जब ये कह रहे हैं कि वह भूत प्रेत है और मैंने भी अपने मोहल्ले में सुना है कि वह भूत प्रेत है, तो तो क्यों जाना, छोड़ो ना, अपने अपने घर चलो। और फिर आशीष और राजेश ने कहा, तेरा दिमाग खराब है, यह बात इज़्ज़त पर आ गई है और तू मना कर रहा है, हाँ? कैसा दोस्त है तू, तेरे जैसे दोस्तों से अच्छा दुश्मन हो, हाँ? चल जल्दी। सूरज ने बहुत मना किया लेकिन आशीष और राजेश नहीं माने। वो सूरज को लेकर उस रेलवे स्टेशन की तरफ़ निकल गए।
एक लंबा सफ़र तय करने के बाद वो तीनों उस रेलवे स्टेशन के बाहर पहुँचे और उन्होंने देखा कि वो रेलवे स्टेशन बहुत ही भयानक तरीके से गंदा पड़ा हुआ है। उस रेलवे स्टेशन के कोने कोने में धूल, मिट्टी और मकड़ी के जाले लगे हुए हैं, जो कि साफ़ साफ़ गवाही दे रहे थे कि वो जो रेलवे स्टेशन है, वो सालों से बंद है। उसके बाद सूरज ने कहा अच्छा हम आ गए ना, हम आ गए ना, या बाहर बाहर की वीडियो बना लेते, फिर चलते हैं। चल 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 चल, फटाफट वीडियो बना। और फिर आशीष ने कहा, पागल है क्या? अगर बाहर से बनाकर लेकर जाएँगे तो वो हम पर हंसेगा और कहेगा कि अंदर जाकर वीडियो बनानी चाहिए थी, बाहर बाहर से तो कोई भी बना ले। हाँ मुझे पता है। चल, अब अंदर चलते हैं। उसके बाद वो तीनों उस रेलवे स्टेशन के अंदर घुस गए। वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गंदगी थी। पूरा जो प्लेटफॉर्म था, वो गंदगी से भरा हुआ था। धूल, मिट्टी और न जाने क्या क्या वहाँ पर काफ़ी गंदी बदबू भी आ रही थी। और वो जो आशीष था, उसने अपना फ़ोन निकाला। उसके बाद वो, उसके बाद वो पूरी रेलवे स्टेशन की वीडियो बनाने लगा। और वीडियो बनाते बनाते अचानक से ही उसके फ़ोन में अजीब सी चीज़ें होने लगी और आशीष को कुछ समझ नहीं आया कि आखिर ये क्या हो रहा है। राजेश ने कहा, ये तेरे फ़ोन को क्या हुआ? तू तो वीडियो बना रहा था ना? हाँ? और फिर आशीष ने कहा, पता नहीं यार, अरे कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। ये अभी तो सही था, अभी वीडियो बना रहा था, अचानक से इसके अंदर कुछ खराबी आ गई है। और फिर वो जो राजेश था उसने कहा, क्या फ़ोन ऐसे खराब कैसे हो सकता है? और फिर राजेश ने कहा, यार फ़ोन ऐसे कैसे खराब हो सकता है? आ, एक काम कर, ये ले मेरा फ़ोन ले, इससे बना। और फिर आशीष ने राजेश का फ़ोन लिया और उससे वो वीडियो शूट करने लगा। शूट करते करते ही तभी अचानक से जो गड़बड़ी आशीष के फ़ोन में हो रही थी, वही गड़बड़ी राजेश के फ़ोन में होने लगी। और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं हो सकता था। राजेश और आशीष एक दूसरे का चेहरा देखने लगे और उन दोनों को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर एक साथ दोनों के मोबाइल जो है वो खराब कैसे हो सकते हैं। तभी अचानक से उन्हें किसी की हंसने की जो आवाज़ थी वो सुनाई दी और वो आवाज़ और किसी की नहीं बल्कि सूरज की थी। और फिर वो सभी जैसे ही पीछे मुड़े तो उन्होंने देखा कि जो सूरज था वो एक सीट पर बैठा हुआ था और पागलों की तरह हंस रहा था। उसे पागलों की तरह हँसते हुए देखकर आशीष ने कहा, हे सूरज, क्या हुआ? तू ठीक तो है? ऐसे पागलों की तरह हंस क्यों रहा है? और फिर सूरज जो था उसने कोई जवाब नहीं दिया, बदले में वो सिर्फ़ हंसता रहा। राजेश ने कहा, सूरज तू ठीक तो है? सूरज, सूरज तू ठीक है? क्या हुआ है तुझे?
और तभी अचानक से सूरज जो था वो खड़ा हुआ और वो भागता हुआ गया और रेलवे ट्रैक पर कूद गया, जिसे देखकर आशीष और राजेश दोनों की हालत खराब हो गई। सूरज के सर से खून बहने लगा और राजेश और आशीष ने कहा, ओए ओए, पागल है क्या? पागल है? ये क्या किया तूने? अरे अरे, आशीष आशीष, ये क्या ये ये क्या हो गया सूरज को? इतनी अजीब हरकतें क्यों कर रहा है? इसको इसको हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा। इसके सर से बहुत खून बह रहा है। और फिर जैसे ही उन दोनों ने सूरज को उठाने की कोशिश करी, वैसे ही सूरज की जो आँखें थी वो खुल गई और सूरज का जो पूरा चेहरा था वो खून से लथपथ था और उसके चेहरे पर एक डरावनी सी मुस्कुराहट थी, जिसे देखकर राजेश और आशीष दोनों ही बहुत ही ज़्यादा घबरा गए और सूरज जो था वो पागलों की तरह हंस रहा था। वो पागलों की तरह हंसता हुआ इधर से उधर रेलवे स्टेशन पर भाग रहा था और ये नज़ारा जो था ये बहुत ही ज़्यादा भयानक था। ये किसी का भी खून जमा देने के लिए काफ़ी था। एक ऐसा रेलवे स्टेशन जहाँ पर सालों से कोई आया नहीं है, वहाँ पर आप और आपके दोस्त हो और आपका एक दोस्त ऐसी अजीबोगरीब हरकतें अगर करने लगे तो आप ही बताइए आपका क्या रिएक्शन होगा। ऐसा ही कुछ आशीष और राजेश ने सूरज को पकड़ने की बहुत कोशिश करी, लेकिन सूरज जो था वो किसी के हाथ आ ही नहीं रहा था। वो पागलों की तरह इधर से उधर हंसता हुआ भाग रहा था और राजेश समझ गया कि ये सब जो चीज़ें हैं वो सूरज किसी के कब्जे में आकर कर रहा है। और उसके बाद राजेश ने चिल्लाते हुए कहा, कौन हो तुम? मेरी बातों का जवाब दो, कौन हो तुम? और उसके बाद राजेश ने आशीष से कहा, आशीष आशीष, हमें सूरज को पकड़ना होगा, वो ऐसे हाथ नहीं आएगा। मुझे तो लगता है उसे किसी ने पॉजेस कर लिया है, अब अब हमें ही कुछ करना पड़ेगा। और उसके बाद जब सूरज ने आशीष का चेहरा देखा, तब आशीष के चेहरे पर कोई हाव नहीं था। और उसके बाद उसके बाद राजेश ने देखा कि आशीष के चेहरे पर कोई भी हाव भाव नहीं था। ये देखकर राजेश भी बहुत ज़्यादा डर गया। उसने आशीष को झंझोड़ते हुए कहा, हे, पागल है क्या? वो, मैं कुछ कह रहा हूँ, सुनाई दे रहा है, दिमाग में कुछ बात घुस रही है। और फिर आशीष भी पागलों की तरह हंसने लगा। राजेश को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि अब क्या करें। उसे इतना तो समझ आ गया था कि उसके जीवन की सबसे बड़ी जो गलती थी वो उसने कर दी थी वहाँ उस रेलवे स्टेशन पर आकर। और फिर आशीष और सूरज एक साथ पागलों की तरह हंसने लगे और उनके हँसते हँसते ही वहाँ से अंधेरे में से कई जगह से हंसने की जो आवाज़ें थी वो आने लगी, जैसे वहाँ पर कई सारे लोग जो थे वो हंस रहे हो। और तभी अचानक से वो जो हँसी थी, वो चीख में बदल गई। ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारे लोग एक साथ चीख रहे हो। सूरज, आशीष, वो दोनों भी चीख रहे थे और राजेश अकेला ये सब देख रहा था। पूरे रेलवे स्टेशन में सिर्फ़ चीखें ही सुनाई दे रही थी। ये नज़ारा इतना ज़्यादा भयानक था कि जो राजेश था, वो बेहोश हो गया और सुबह उसकी आँखें खुली। सुबह उसकी आँखें खुली तो उसने देखा कि वही उसी जगह पर वो गिरा हुआ है और पूरा रेलवे स्टेशन उसी कचरे से भरा हुआ था। हर जगह धूल मिट्टी, आशीष और सूरज, वो दोनों भी वहीं पर ज़मीन पर पड़े हुए थे। राजेश जब उठा, तब उसने सूरज और आशीष को उठाने की कोशिश करी। आशीष आशीष, सूरज सूरज, उठो उठो, जल्दी उठो, तुम ठीक हो? जल्दी उठो। थोड़ी देर बाद आशीष और सूरज उठे। उसके बाद सूरज ने कहा, यार यार सर इतना भारी क्यों लग रहा है? और और सुबह हो गई? हाँ? इतनी जल्दी? यार सर मेरा दर्द से फटा जा रहा है। और उसके बाद आशीष भी उठा और आशीष ने कहा, यार मेरा भी सर दर्द बहुत कर रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे जैसे पता नहीं कितना भार हो मेरे सर पर। आह आह। उसके बाद सूरज और आशीष दोनों उठे और अपने आप को उन दोनों ने संभाला। राजेश ने ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करा और उसके बाद वो तीनों वहाँ से जाने लगे। जब राजेश ने सारी बातें उन दोनों को बताई तो वो दोनों जो थे वो बहुत ही ज़्यादा डर गए और तभी अचानक से सूरज के पैर के नीचे कुछ कागज़ आया और उस कागज़ को जब सूरज ने देखा तो वो और कुछ नहीं बल्कि एक न्यूज़पेपर था। उस न्यूज़पेपर को उठाकर जब उस न्यूज़पेपर को सूरज ने पढ़ा, तब उस न्यूज़पेपर में लिखा हुआ था, एक रेलवे स्टेशन पर अनजान कारणों से लगी आग। आग के कारण कई लोगों ने अपनी जान गंवाई। उसके बाद सूरज ने वो जो न्यूज़पेपर की डेट थी तो उसने न्यूज़पेपर की डेट चेक करी तो वो न्यूज़पेपर की डेट थी 10 जनवरी उन्नीस सौ बानवे। राजेश, आशीष और सूरज तीनों को पता चल गया था कि इस रेलवे स्टेशन पर एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सैकड़ों आत्माओं का कब्जा है और जितना जल्दी हो सके वहाँ से निकल लेने में ही भलाई है। वो तीनों वहाँ से निकल गए और उसके बाद उन तीनों ने उस रेलवे स्टेशन की तरफ़ कभी वापस मुड़कर भी नहीं देखा।
तो दोस्तों, ये थी कहानी। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को कहानी और आवाज़ जो है वो पसंद आई होगी। और अगर आपको कहानी और आवाज़ जो है वो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। महेश भैया के यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ मेरे यूट्यूब चैनल को, जिसका नाम है Deepak Vishwakarma Hindi horror stories podcast, उसे भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले। मैं मिलता हूं आपसे मेरे यूट्यूब चैनल पर। Thanks for watching.
तो दोस्तों, देखा आपने, ये थी दीपक विश्वकर्मा की कहानी। उम्मीद है अगर आपको इनकी आवाज़ और इनकी कहानी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो उनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी अब अगली कहानी सुनिए आप मेरी आवाज़ में, आइए सुनते हैं। दोस्तों, कभी-कभी हमारे जीवन में ऐसी घटनाएं घटती हैं जिसका हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं रहता, और तो और उस घटना के बाद हमारा जीवन बिल्कुल बदल सा जाता है। कुछ ऐसा ही हुआ था हमारे दोस्त राहुल के साथ। राहुल एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर का काम करते हैं। आपको बता दूं कि वो भूत प्रेत या ऐसे किसी भी चीज को मानते नहीं थे, लेकिन उसके जीवन में एक ऐसी घटना घटी जिसके बाद उसे इन सब चीजों पर भरोसे के साथ-साथ यकीन भी होने लगा। यह घटना उसके साथ तकरीबन तब घटी थी जब वो दिल्ली से अपने गांव जा रहा था। वो अपनी जॉब से उस रात रात के आठ बजे घर पर आया। उसने बैग पैक करना शुरू किया और सीधा निकल पड़ा अपने गांव जाने के लिए। ट्रेन का समय नौ बजे का था। वो चुपचाप स्टेशन पर बैठकर अपनी गाड़ी का इंतजार करने लगा। उस वक्त गर्मी का मौसम था। ठंडी ठंडी हवाएं वहां बैठे सुकून दे रही थी। दूसरी तरफ गाड़ी आने में अभी समय था। राहुल ने स्टेशन परिसर में ही अपने रात का खाना खाया, साथ ही कुछ और खाने का सामान लेकर अपने स्थान पर दोबारा आकर बैठ गया। थोड़े समय बाद राहुल की गाड़ी आती है। वो ठीक अपनी सीट पर जाकर अपना सारा सामान रख बैठ जाता है। बैठे बैठे उसकी आंखें लग जाती हैं। चलती गाड़ी जब एक स्टेशन पर आकर रुकती है तब जाकर कहीं उसकी आंखें खुलती हैं। राहुल गांव के स्टेशन से खुद को एक स्टेशन पहले पाता है। उस वक्त वो बिना कुछ सोचे समझे अपना सारा सामान लेकर उसी स्टेशन पर गाड़ी से उतर जाता है। वो एक छोटा सा स्टेशन था जहां पर लाइट की भी बहुत कम सुविधा थी, एकदम ना के बराबर। वहां पर पूर्णिमा होने के कारण बहुत कुछ आसानी से दिख पा रहा था। राहुल स्टेशन पर बैठकर अपने दोस्त को कॉल करके उसे सब कुछ बताता है। दोस्त कहता है कि वो थोड़ी ही देर में वहां पर आ जाएगा, तब तक वो स्टेशन से बाहर ना निकले। राहुल हाँ में जवाब देकर कॉल को काट देता है।
वो चुपचाप वहीं आराम से बैठकर अपने दोस्त का इंतजार करने लगता है। उस वक्त स्टेशन पर पूरा सन्नाटा पसरा हुआ था। दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई दे रहा था। बस एक दूर खेतों में जानवरों के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। उसी बीच राहुल को प्यास लगी। उसने बैग से बोतल निकाली, लेकिन पानी बेहद कम था। उसने पानी पिया और खाली बोतल लेकर पानी के लिए इधर उधर घूमने लगा। तभी उसकी नजर अचानक ट्रैक पर जाती है। राहुल को लगता है कि जैसे कोई है। राहुल पास जाकर देखता है तो उसे वहां कुछ भी नहीं दिखाई देता। तभी वो खुद को यह समझाता है कि शायद थकान होने के कारण उसे ऐसा लग रहा होगा। राहुल धीरे धीरे और आगे जाता है। उसे ठीक एक चापाकाल दिखता है। वो सबसे पहले चेहरे को अच्छे से धोता है, फिर अपनी प्यास बुझाता है। सब कुछ करने के बाद वहां से पानी पीकर वो अपनी बोतल भरकर वापस अपनी जगह पर आकर बैठ जाता है। सुनसान रात, कोई आसपास नहीं। ऐसे में इंसान बोर हो जाता है। तो ठीक इसीलिए राहुल अपना फोन निकालकर गाने सुनने लगता है। गाने सुनते सुनते तभी उसकी नजर एकाएक सामने एक खंबे पर पड़ जाती है। उसे वहां किसी का पैर दिखाई देता है, लेकिन शायद राहुल को लगा कि ये उसका भ्रम है। वो इन सब बातों को इग्नोर कर दोबारा अपने फोन में गाने सुनने लगता है, लेकिन उसकी नजर बार बार खंबे पर जाती है। हालांकि कई बार उसे ऐसा नहीं दिखाई देता, लेकिन एक दो बार उसे दोबारा किसी का पैर दिखता है। इस बार राहुल देखना चाहता है कि आखिर ऐसा वहां क्या है जो उसे इस तरह से परेशान कर रहा है। वो ठीक अपनी जगह से उठकर खंबे की तरफ जाने लगता है। वो खंबे के पास जैसे ही पहुंचता है कि उसी बीच उसे ट्रैक पर किसी का हाथ दिखता है। वो ठीक ट्रैक के पास जाता है तो अचानक वो हाथ गायब हो जाता है। इसी कश्मकश में उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई देती है, जो कि शायद किसी लड़की की थी। राहुल उस आवाज की तरफ जाने लगता है। आवाज का पीछा करते करते वो ठीक एक कमरे के दरवाजे तक पहुंचता है। शायद आवाज उसी दरवाजे के भीतर से आ रही थी, लेकिन कमरे का दरवाजा उस पर तो ताला लगा हुआ था, जिसके ठीक ऊपर कुछ ताबीज लगी हुई थी। ताले को देखकर ऐसा महसूस होता है कि जैसे ताला बहुत दिनों से बंद रखा गया हो। राहुल इधर उधर देखता है और ठीक खिड़की के पास चला जाता है। दो चार बार इधर उधर देखने के बाद राहुल आवाज लगाता है, कौन है? राहुल की आवाज के साथ अंदर से रोने की आवाज और तेज हो जाती है। उसी बीच राहुल खिड़की को जोर देकर बाहर से खोलता है। उसे अंदर एक सुंदर लड़की दिखती है जो कि कोने में बैठी रो रही थी। राहुल पूछता है कि कौन हो तुम और तुम्हें यहां किसने बंद किया, नाम क्या है तुम्हारा? लड़की रोते हुए बताती है कि उसका नाम रानी है और उसे यहाँ ज़बरदस्ती बंद कर दिया है। वो ठीक पास के गाँव की है। इसके बाद वो राहुल को दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलने को कहती है। राहुल को लगता है कि शायद किसी ने इसे किडनैप कर लिया है। वो ठीक दौड़ते हुए जाता है और एक पत्थर उठाकर दरवाज़ा तोड़ने लगता है। राहुल लगातार उस ताले पर मारता रहता है, लेकिन उसी बीच उसका दोस्त दूर से आवाज़ देता है। राहुल ठीक आवाज़ सुन पीछे की तरफ़ देखता है और बाहर की तरफ़ जाता है। लेकिन दोस्तों, तब तक राहुल ताला तोड़ चुका था। बाहर आकर राहुल अपने दोस्त से मिलकर सब कुछ बताता है। तभी उसका दोस्त कहता है कि कहीं तुमने वो दरवाज़ा तो नहीं तोड़ दिया। राहुल हाँ में जवाब देता है। दूसरी तरफ़ उसका दोस्त बहुत डर जाता है। वो उसे जल्दी से वहाँ से निकलने को कहता है। वो ठीक राहुल का हाथ पकड़कर उसे अपनी बाइक की ओर ले जाने लगता है। वो जैसे ही गाड़ी शुरू करता है कि तभी राहुल को वही आवाज़ दोबारा सुनाई देती है। इसी बीच जब वो पीछे देखता है तो लड़की बिल्कुल अलग दिखाई देती है। बाल पूरे खुले हुए थे। उसके माथे से खून टपक रहा था, बिल्कुल किसी रक्त पिशाच की तरह। वो एकदम प्यासी लग रही थी, लेकिन उसका दोस्त बाइक को तेज़ी से वहाँ से निकालने लगता है। उसी बीच वो लड़की इनके पीछे दौड़ने लगती है। दोस्तों, ये वाक्या सिर्फ़ राहुल के साथ घट रहा होता है। उसका दोस्त शायद कुछ तो जानता था, बस वो गाड़ी भगाने में लगा हुआ था। दूसरी तरफ़ वो लड़की लगातार दौड़ने लगती है। राहुल का दोस्त कहता है कि हमें किसी भी तरह इस चौक को पार करना होगा, क्योंकि चौक के आगे किसी की भी आत्मा नहीं आ सकती। वो लोग जैसे तैसे चौक पार करते हैं। इसके बाद वो आराम से घर पहुँचते हैं। घर पहुंचकर किसी को बिना कुछ बताए राहुल सीधे अपने कमरे में सोने चले जाता है। इसकी ठीक अगली सुबह राहुल को बहुत तेज बुखार था। उसे डॉक्टर को दिखाया गया, लेकिन डॉक्टर दवा देकर बताता है कि वीकनेस होने के कारण इसके साथ ऐसा हुआ है। अक्सर कई लोगों को ऐसा होता है। इसके बाद राहुल अपने आप बीती सुनाता है। राहुल के पिताजी बताते हैं कि आज से लगभग 20 वर्ष पहले जब राहुल बहुत छोटा था, तब पास के गाँव में एक शादी थी। सब कुछ हो जाने के बाद जब दुल्हन की विदाई हुई तो उस बारात को रास्ते में डाकुओं ने रोककर बेरहमी से लूटा। दुल्हन को ठीक उसी स्टेशन के कमरे में ले जाकर उसके साथ बदसलूकी करके उसके सर पर चोट मारी। वो लड़की को बेहोश करके उसे वहीं पर छोड़कर चले गए। ज़्यादा खून बहने के कारण उसकी मौत वहीं पर हो गई। कहते हैं कि उसकी मौत के पंद्रहवें दिन के बाद उसकी आत्मा किसी भी अकेले इंसान को देखकर पहले उसे अपने चुंगल में फंसाती है और उसके बाद उसे वो मार देती है। दोस्तों, इन सब बातों को सुनकर राहुल सब कुछ समझ जाता है। वो उस वक्त सिर्फ अपने दोस्त का बहुत आभार जताता है, क्योंकि उसी के कारण आज वो जिंदा है। गांव के लोग आज भी ये मानते हैं कि उसकी आत्मा अभी भी किसी अकेले की तलाश में रहती है। ऐसा इसीलिए क्योंकि उसी जगह पर एक दो की लाशें भी मिली हैं। कहते हैं कि वो अकेले इंसान को चुंगल में फंसाकर उसकी जान ले लेती है। बाकी दोस्तों, आपको क्या लगता है नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी आवाज़ पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑल पे कर लीजिएगा। साथ ही अगर आप ये चाहते हैं कि मैं आपकी कहानियों को अपनी आवाज़ दूं तो कहानियां सुनने के बाद मैं आपको इंस्टाग्राम पर मिलूंगा। मेरी आईडी है Mahesh arya यूट्यूबर। बाकी दोस्तों, कोशिश यही रहेगी कि कहानियां जितनी जल्दी हो सके ला सकूं। बस आप थोड़ा सा सब्र और यूं ही प्यार बनाए रखें। चलता हूं, जल्द ही मिलूंगा। Bye bye.